दोस्तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेयर करें दोस्तो आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जुरूरत है हेलो नमस्कार दोस्तो स्वागा थे आपका जियो भी नीज पे दोस्तो इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरे बड़ी खबर है त्रिसंकूर ही 17 लोकसभा तो दिली में सत्ता के रिए किंग में कर सावित होंगे ये तिकड़ी जी हाँ दोस्तों लोकसभा चुनाव 2019 के पाच चरन का मतदान हो गया है जबकि छठे चरन का परचार अभी थम चुका है जिस तरह किसे बिपक्ची दल अस्व अलग राज्यों की नेता किंग मेकर सावित हो सकते हैं इस बार के लोकसभा चुनाव में ज्यादतर राजनितिक दलों ने अपने सियासी पत्ते खेल दिये हैं कि वह किस खेमे के साथ हैं जो दल UPA और NDA के साथ मिलकर के चुनाव नहीं लड़ रहे हैं उनके तेवर देखक पर भी अनुमान लगाया जा सकता है कि वे चुनाव नतीजे आने और तिरिस्टंकु लोकसभा होने पर किस पोल में जाएंगे और किस में नहीं लेकिन अगर बात करे उरिसा के मुख्यमंत्री और BJD प्रमुख नविन पटनायक तेलंगाना के CM और TMC प्रमुख KCR और YSR क कांग्रेस के अधक्ष जग मुहन रेड़ी की तो इन नेताओं ने अपने इरादे जाहिर नहीं किये ऐसे में इन दलों की तिगड़ी पर भी सबकी निकाहे होगी आपको बता दी कि उरिसा में एक किस आंधर परदेस में 25 और तेलंगाना में 17 सीटे हैं इस तरीके से इन त पर इन ही तीन दलों का कब जा रहेगा ऐसे में ने दाओं की ये तिगड़ी सत्ता की किस्मत का फैसला तै करने के लिए किंग मेकर की भूमी का जरूर निभाएंगे जी हाँ दोस्तों अगली बड़ी कबरे अब बीजेपी ने सेयर किया रजीव गांधी का वो भासन जो को पुरा अंतक्ते किये दोस्तों दिली में लोकस मा चुनाओ की वोटिंग की अभी दो दिन पहले बीजेपी ने कॉंग्रेस पर फिर से हमला किया पार्टी के अधिकारी ट्विटर हैंडिल से रजीव गांधी का वो भासन सेयर किया गया जिसमें वो कहते हैं जब बड़ा पर आरोप है कि वो दिली में उस भीन की अगवाई कर रहे थे जो सीखो की निसानी बनी हुई थी इसमें से सज्जन कुमार, जगदीस, टाइटल, कमलनाथ और एचके आर भारत सामिल थे जिसका जिकर बीजेपी की ओर से जारी वीडियो में किया गया है आपको बता दे कि यह तिसरे मौका है जब बीजेपी ने चुनाओ के बीच पूर प्रधानमंतिर रजीव गांधी को घसीटा है बीते हप सपताह में प्रधानमंतिर नरेंडर मोदी ने एक रैली में कहा था कि रजीव गांधी की मौत भरष्टचारी नंबर एक के रुपे हुई है उसके इस पोत में आइनेस विराट का इस्तमाल परसनल टेक्सी के तौर पर किया गया हालाकि इस आरो पर सीप के कमांडर है वाइस एड्मिरल विनोध परिक्षा ने इससे इंकार कर दिया है 19 नुवंबर 1984 इंदरा गांधी की हत्या के बाद उसका पहला जनम दिन दिली के सिक दंगो से सुरू हुआ 15 दिन भी नहीं बिते थे और रजीव गांधी के तमाम रस्मो रिवाज के साथ इंदरा गांधी का जनम दिन मनाने की घुशना कर दी ये वो दोर था जब इंडिया गेट के नस्दीक वोट कलब सियासत का केंदर बिंदू हुआ करता था और आज के रामलील को संबोधित करने जा रहे थे कांग्रेस के आयोजित की गई इस तैयारियों को कोई कसर नहीं छोड़ी गई थी वह दिन आ गया वोल्ट कलब में दिल्ली के अलावा पडोसी राजियों के जुटे कारे करता नूमा भीड का पूर्व ध्यान रजीव गांधी की तरब था ज तरफ सत्ता रूड बीजेपी अपनी वापसी के लिए हर संबप्रियास कर रही है तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस समय तमाम भी पक्षितल मोधी सरकार को हटाने के लिए पुर्जियों को सिस कर रहे हैं इसके बीच खबर आ रही है कि पस्चिम बंगाल में सत्ता रूड मामत पेनिपूर, बांकूरा और पूलिया जीले आते हैं तरिमूल कॉंग्रेस ने जो पल्टन तयार की है उसमें मावादी समर्थित पुलिस अत्याचार विरोधी जंग समीती के अध्यक्स हैं जो कुछ जन जागरन मंच जैसे ग्राम परतिरोधक गुठ के लोग भी उसमें सा कि ऐसा बल इस समय की आवस्यक है क्योंकि भाजपा के खिलाफ लड़ाई राजनीती के साथ ही विचारधारा की भी है मैत्री ने काये कि भाजपा जैसी कैड़ेट अधारित पार्टी को लड़ने के लिए आपको कैड़ेट अधारित पलटवार भी जरूरी है पुर्व कि उन्हें बेहतरीन संगठनात्मा कौसल है इसलिए हमने उन्हें एक साथ लाने की सोचे ताकि जन संपर के लिए एक बिचोड पल्टन तयार हो सके आपको बता दे कि त्रिमूल कॉंगरेस के नेता अमीत मैतरी ने कहा है कि भाजपा के खिलाफ परचार के लिए कम से कम 200 ल रही है जी हाँ दोस्तों कांगरेस नेता नोजो सिंग सिद्धू ने एक बार फिर से परधान मंतरी मोधी पर निसाना साथ है पंजाब सरकार के कैबिनेट मंतरी रहे नोजो सिंग सिद्धू ने परधान मंतरी मोधी पर चुनावों के दोरान विभाजन कारी राजनीती कर अरोप लगाते हुए उन्होंने चुनोती दी है कि वह पेरोजगार, नोटबंदी और माल या सिवाकर यानि GST जैसे मुद्दों पर चुनाव लड़ करके दिखा नोजो सिंग सिदूर ने इन दौर में एक सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि मोदी में दम है तो वह रोज को में जमा कालाधन भारत लाने वाले वादे तो निभाही नहीं रही है, जियां दोस्तों कॉंग्रेस नेता ने कहा है कि मोदी सरकार जूट बोल रही है, प्रधानमत्री मोदी और उनका पूरा कुलबा जूटा है, सिदू ने अपने चीत परिचीत अंदाज में तंज कूली नमबर वन और बीबी नमबर वन जैसे फिल्में तो देखिए, लेकिन इन दिनों मोदी सरकार की एक नई फिल्म आ रही है, वो है फेकू नमबर वन, उन्होंने मोदी सरकार पर का टाक्षपूर्ण आक्रमन जारी रखते हुए कहा है कि ना राम लीला, ना रुजगा पक्का बिल लेना चाहिए, लेकिन जब रफाल बिमान को खरीदने के बिल का पता नहीं, जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी ख़वरे, पाकिस्तान के परदान मंतरी इमरान खान भारत से माग रहे हाथ जोड़कर के मापी, जल्द हो सकता है इस पर फैसला, जी हाँ दोस्त पाकिस्तान को भारत की चाह पीनी पढ़ रहा सकती है, क्यूंकि चाह के बड़े उत्पाद केबल देश केन्या के इस साल सूखा पढ़ने की वज़ो से जदा उत्पादन नहीं हो सका है, ऐसे में केन्या में चाह मंगवाना पाकिस्तान के लिए बेहत महंगा होगा, मौझूदा समय में पाकिस्तान के उपर 200 फीसदी इंपूर्ट डूटी बढ़ा दी गई है इसके बावजूद पाकिस्तान के लिए भारत के चाय सस्ती पड़ेगी लिहाजा भारत चाय का निर्यात 2019 में बढ़कर के 2 से लेकर के 2.25 कडूर किलोग्राम हो सकता है आपको बता पाकिस्तान में 2007 से लेकर के 2016 के बीच प्रतिव व्यक्ति चाय की खपत लगबग 36% बढ़ी है यूनाइटेड नेशन के फूड एंड एग्रिकल्चर और अग्रिजिशन के अनुशार पाकिस्तान में 2027 तक चाय की खपत बढ़कर के 2.50.800 टन पहुंच सकती है अभी यह आक पाकिस्तान इस्वित आतंकवादी संगठा नेली थी आईटी एके चेर्मेन विनोध गोएल ने कहा है कि देश की टी इंडरस्री एक्सपोर्ट के लिए नए मार्केट की जरूरत कोशिस कर रही है यहां दोस्तों अगली बढ़ी खपर है मोधी की जाती पर टिपमणी को ल रुशना की है जिसमें से मायवती ने दावा किया था कि परधारमत्री मोधी पिछडी जाती से पैदा नहीं हुए थे पासवान ने कहा है कि मायवती के इस दावेन ने संविधान को लेकर के उनकी अग्यानता को उजागर करता है दलित नेता पासवान ने कहा है कि मोधी की जाती 1994 में अन्य पिछड़ा वर्ग से जुड़ी जा चुकी है जब वो सत्ता में नहीं थे और कम परसिद थे उन्होंने कहा है कि आरक्चन हासिल कर चुकी जातियों की सूची को अकसर उद्धान किया जा रहा है उन्होंने कहा है कि अब तक की बिहार और उत्तरप्रदिस जै कि उनका दावा के वल समिधान को लेकर के उनकी अग्यानता को उजाद करता है आपको बता दे कि मायावती ने यह आरोप लगाया था कि मोदी पिछड़ी जाती में फरजी नेता है क्यूंकि वह पिछड़ा जाती में पैदा नहीं हुए है